चलो ये आप आओगे बीच में? नहीं, चले आगे आओ, व्यूज का कम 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 आगे आओ गली में। क्लोज और क्लोज क्लोज, दूर का व्यू नहीं लो। चल रहा है, रिकॉर्डिंग चल रही है, रिकॉर्डिंग रिकॉर्डिंग में डाला है मैंने, लाल चल रहा है ऊपर, हाँ चल रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। I B T V news से ijaz ahmad bhatti पार्क के अंदर मौजूद है। चलते हैं, कुछ टिकटॉकर लगता है या वीडियो बना रहे हैं, हम करते हैं इनका इंटरव्यू, इनसे पूछते हैं ये क्या बना रहे हैं, क्या महाना कमाते हैं, इन लोग इतनी मेहनत करते हैं, तो इनसे चलते हैं, हम मिलते हैं इनसे,
ये है कि फोकस करें या फोकस करें, ऐसा है कि आप अगला सीन जो है हमने
तो इनसे इजाज़त मांगते हैं।
लोग तो फिर करते हैं वो एक।
अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम, वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आप, खैरियत से हैं आप?
सबसे पहली बात है, हम आपका इंटरव्यू कर सकते हैं?
जी बिल्कुल, करें करें।
ज़बरदस्त हो गया जी। तो हम इनका करते हैं इंटरव्यू। ये एक साहब बैठे हैं, ये लगता है कि टिकटॉक पे वीडियो बनाते हैं आप।
नहीं सर, मेरा माशाल्लाह यूट्यूब चैनल है वकास लोहार के नाम से, और यहाँ पे हमारी शूटिंग चल रही है इस वक्त। और हमारे साथ जो मैडम है और जो हमारा प्रोड्यूसर साहब है माशाल्लाह, <clears throat> वो आपको पूरी जानकारी वही देंगे। तो बाकी जो भी है हमारे मुकम्मल मैड मैडमें बैठी हुई यहाँ पे, मुकम्मल टीम है। तो सर आपका नाम जान सकते हैं हम लोग?
हाँ, मेरा नाम है ijaz ahmad bhatti। मैं यूट्यूब मेरा चैनल है जिस पे मैं काम करता हूँ और मेरा चैनल जो है इस्लामी है। मैं लोगों को गिफ्ट करता हूँ कुरान पाक, सवाल जवाब करता हूँ, उसके ऊपर गिफ्ट करता हूँ।
बहुत मेहरबानी सर। सर एक दफ़ा हमने आपका इंटरव्यू देखा था और आपके साथ मिलने की भी ख्वाहिश थी मुझे, और हमारा प्रोड्यूसर साहब गफ़ार सर बैठे हुए हैं यहाँ पे। तो एक दिन हम गफ़ार सर के बैठक पे बैठे तो वहाँ पे हमने वीडियो आपकी देखी, माशाल्लाह सी वी ओ के अंदर आप शूट कर रहे थे, तो वहाँ पे आपने कुरान गिफ्ट किया। माशाल्लाह इतनी मुझे खुशी हुई ना कि मैं अपना काम भूल गया और आपको खुशी का इजहार नहीं कर सकता कि मैं आपके साथ कैसे अभी वो आपको इजहार करने का वो दूँ। इतनी मुझे कि आज भी यहाँ पे इस हालात के अंदर, इस इस दौर के अंदर इतने अच्छे और माशाल्लाह बहुत ही आप हमें आपकी वीडियो इतनी पसंद पसंद से देखते हैं ना कि आप बहुत अच्छे अच्छे वीडियो बनाते हो और बहुत ही अच्छा कोऑपरेट करते हो, कुरान मजीद गिफ्ट करते हो। बाकी जो है ना आपको हमारे सर बाकी जो भी सवाल है सर से करें।
Thank you Waqas साहब, thank you. अभी पूछे हम ज़फ़र साहब से। ज़फ़र साहब आप कुछ बताएंगे सर?
जी ijaz ahmad bhatti साहब, बहुत ज़बरदस्त आपका चैनल है और इस्लामी चैनल है, तो बड़ा मज़ा आता है, हम देखते हैं। और आप जो सबसे बड़ी चीज़ आप करते हैं कि कुरान पाक गिफ्ट करते हैं, तो वो हमारे लिए बड़ा ज़बरदस्त चीज़ होती है देखने की कि इस दुनिया में उससे कीमती कोई चीज़ नहीं है कुरान पाक से बड़ी, ठीक है। आप वो दुनिया में आप लोगों को तोहफ़ा देते हैं तो यहाँ ठंड पड़ती है यहाँ,
बिल्कुल माशाल्लाह।
तो लाजवाब हो गया जी। और मैं ये आपसे ये कहूँगा कि आप कंटिन्यू रखें इस काम को और अल्लाह तबारक व तआला आपको ज़रूर इसका सिला देगा और दे भी रहा होगा इंशाअल्लाह। तो आप कंटिन्यू करें, आप अपने इस काम को जारी रखें, कुरान पाक गिफ्ट करते रहें, नेकियां समेटते रहें।
इंशाअल्लाह जी। अच्छा, ये टीम के साथ ये भी आपके साथ हैं?
जी जी ये मैडम भी हमारे साथ हैं। तो आप कुछ कहना चाहोगे? ये माशाअल्लाह ijaz Bhatti साहब हैं जो कुरान मजीद गिफ्ट करते हैं। हमने वीडियो आप इसकी देखी है, बहुत अच्छी वीडियो बनाते हैं। कुछ कहना चाहोगे तो आप कह सकती हो।
अस्सलाम वालेकुम, आपका नाम?
वालेकुम सलाम, कैसे? मेरा नाम सिला।
सिला। सिला, आप ये जो काम कर रही हैं, आपको घर से इजाज़त मिली हुई है?
बिल्कुल, अगर क्योंकि अगर आप अच्छे हैं ना तो सारी दुनिया अच्छी है, अगर आप खुद अच्छे हो तो आपके लिए सारी दुनिया अच्छी है, तो फिर काम में तो कोई बुराई नहीं है।
हाँ तो बिल्कुल, आप दुनिया को क्या मैसेज देंगे? हमारी जो बहनें जो हमारा vlog या चैनल देखती हैं, अक्सर काफ़ी लड़कियां जो ऐसी होती हैं जो लिबास जो आउट लिबास पहनती हैं, वीडियो बनाती हैं, इस बारे में आप क्या कहेंगी?
वो तो हर किसी की अपनी लाइफ है, वो तो मैं तो उनके बारे में कुछ नहीं कह सकती। अगर उनकी फैमिली परमिशन देती है तो मैं कौन होती हूँ उनको कुछ बोलने वाली? मेरा मुझसे है तो इसलिए। जी।
चलें जी, ज़बरदस्त। और भी दूसरी एक और हैं, उनसे भी हम interview करते हैं। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आप?
शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। आपका नाम जान सकता हूँ?
जी, मेरा नाम अब्रिश मीना है।
अच्छा, बीना। बीना, आपने क्या कहेंगी जो इनसे सवाल किया है, आप इसके बारे में क्या कहेंगी?
इन्होंने जो भी कहा ठीक ही कहा है। ज़ाहिर है सबकी अपनी लाइफ़ होती है, जो जैसा चाहे वैसा रहे और हमें तो बहुत अच्छा लगता है, हम इनके साथ काम करते हैं, बहुत हम एंजॉय करते हैं, बिल्कुल फैमिली की तरह।
अच्छा, आपको अच्छा लगता है। अम्मी अब्बू ने इजाज़त दी हुई आपको?
जी बिल्कुल, घर से मुझे पूरी नहीं।
कभी गुस्सा नहीं किया? नहीं, आप टिकटॉक या ये बनाती हैं जो यूट्यूब के ऊपर, तो मना नहीं बिल्कुल नहीं करते?
नहीं, बिल्कुल मना नहीं करते।
गुस्सा किस बात पे, जब मतलब कि हम कोई अच्छी वीडियोस बनाते हैं, गैर इखलाकी वीडियोस नहीं बनाते, कुछ भी नहीं है ऐसा, फैमिली वीडियोस होती हैं।
हाँ जी ज़फ़र साहब,
जी देखें, बात यह है कि ये जो बच्चियाँ सोशल मीडिया पे आती हैं ना, ज़रूरी नहीं कि वो बोल्ड हों। अच्छे लोग और अच्छी फैमिलियाँ ये करती हैं और अपने इज़्ज़त आबरू के महफूज रखते हुए, तो कोई इशू नहीं है कि वो काम कर सकें। ये प्रोफेशनल जो है इज़्ज़त वाला है, कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है। आर्टिस्ट हैं, आर्टिस्ट के तौर पे अपना काम करती हैं, अपनी फैमिली में चली जाती हैं, फिर जब शूट होता है जब फिर आ जाती हैं, तो ये ज़बरदस्त है।
ज़बरदस्त हो गया। हमने ज़फ़र साहब से भी interview किया, इन चारों से टीम से किया interview, तो ज़बरदस्त है। ये भी माँ बाप का साया बनती हैं, हाथ बनती हैं सीधे हाथ का, तो ये काम करनी है, कोई बात नहीं।
जी मैं मैं कुछ कहना चाहूँगा कि बेटियां वो फूल हैं जो हर बाग में नहीं खिलती।
ज़बरदस्त।
ये बूढ़े माँ बाप का सहारा बनती हैं और इज़्ज़त आबरू के साथ काम करती हैं। जल्द ही जल्द ही आपको मेरा यूट्यूब चैनल है ज़फ़र इकबाल vlog के नाम से, उस पर यही आपको एक वीडियो मिलेगी जो कि जिसका टाइटल मैंने अभी आपको बताया, दोबारा बता रहा हूँ कि बेटियाँ वो फूल हैं जो हर बाग में नहीं खिलता।
ज़फ़र साहब ने ज़बरदस्त कहा, दूसरे की इज़्ज़त अपनी इज़्ज़त समझिए, मत भूलिए। ijaz ahmad bhatti मांगेगा आपसे इजाज़त, नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।
अल्लाह हाफिज़।
ये तो।